Today we are going to discuss the topic electrochemical series and applications. Lecture already आप ले चुके हैं। अगर आपने लेक्चर अभी तक नहीं देखा तो इस लेक्चर से पहले, एमसीक्यूज़ के लेक्चर से पहले आप लेक्चर ज़रूर देखें। जब आप लेक्चर देखेंगे तो आप देखेंगे कि हमने उन टॉपिक को कितने अच्छे तरीके से आपको कंसेप्चुअल तरीके से कन्वे किया, बताया, समझाया। उन्हीं से रिलेटेड हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ यहाँ पे डेवलप किए हैं। कुछ एमसीक्यूज़ मैंने ऑलरेडी पहले लिख दिए हैं, तो आप अब वन बाय वन एमसीक्यूज़ को डिस्कस करते हैं और इनकी बहुत सारी वेरिएशन आपकी किट सीरीज़ के अंदर है जिसको आपने ज़रूर देखना है। सो देखते हैं पहला एमसीक्यूज़ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज और एप्लीकेशन से रिलेटेड है। स्टेटमेंट देखिएगा, स्टेटमेंट है question number one, in a galvanic cell the electrode occupying a lower position in electrochemical series. Statement को समझें, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो एक गैल्वेनिक सेल में दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एनोड इलेक्ट्रोड और कैथोड इलेक्ट्रोड, एनोड और कैथोड। अब आपने देखना यह है कि दोनों में से एनोड का रोल कौन प्ले करता है और कैथोड का रोल कौन प्ले करता है। मैं ऑलरेडी अपने पिछले लेक्चर में बहुत डिटेल से बता चुका हूँ एमसीक्यूज के टॉपिक के अंदर कि याद रखिएगा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो पोजीशन में ऊपर एलिमेंट होता है वो हमेशा एनोड का काम करता है, उस पर हमेशा ऑक्सीडेशन प्रोसेस होता है, और जो नीचे पोजीशन में होगा उस पर रिडक्शन होगी और वो हमेशा कैथोड का रोल प्ले करेगा। और आपने याद रखना, लाइक मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जिंक और कॉपर को कनेक्ट किया, जिंक पोजीशन में इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में ऊपर है तो वहाँ ऑक्सीडेशन होगी, एनोड का रोल प्ले करेगा, लेकिन कॉपर पोजीशन में नीचे है तो वो कैथोड का रोल प्ले करेगा और रिडक्शन होगी। अब आप देखें यहाँ पे भी बात पूछी गई है, electrode occupying lower position in electrochemical series, तो ऑप्शन अल्फा आपने बताना है क्या होगा, विल एक्ट एज कैथोड, तो नजर आ रहा है हमें एक लोअर पोजीशन वाला कैथोड होगा, पहली बात तो ठीक है। Oxidation will take place, no, नीचे वाले पे हमेशा रिडक्शन होती है, बीटा ठीक नहीं है। Reduction will takes place, yes, ये बात सही है कि रिडक्शन प्रोसेस वहां पे होगा और अल्फा बात सही है। ऑप्शन डेल्टा में लिखा बोथ ए एंड बी, क्या पहली दोनों बातें सही है? तो यहाँ जवाब मिलता है कि ये बात भी यहाँ पे सही नहीं। सो सही वाली बात जो है वो पहले वाली और तीसरे वाली है। सो बोथ ए और बी की जगह पे आपके पास यहाँ पे होना चाहिए ऑप्शन सी। तो मैं टिक करूंगा यहाँ पे, इसको सर्कल कर देता हूँ, ठीक भी कर देता हूँ, both A and C are the correct option for this MCQs. Rule याद रखें जो मैंने आपको समझाया है। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। What is question number two? गौर से देखिएगा। In zinc, zinc plus two one molar, salt bridge C O plus two one molar, copper. सबसे पहले तो आप समझें इसको प्रेजेंटेशन कहते हैं, एक डेनियल सेल की रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं। और डेनियल सेल की रिप्रेजेंटेशन कैसे बोली जाती है? ये जो डबल कैसे लिखी जाती है, ये जो डबल लाइन है ये सॉल्ट ब्रिज को रिप्रेजेंट करती है।
और डबल लाइन से पहले वाला जो हाफ है, ये जो मैंने अंडरलाइन किया, ये ऑक्सीडेशन हाफ कहलाता है। और जो सेकेंड हाफ होता है ये रिडक्शन हाफ को रिप्रेजेंट करता है। पहले ऑक्सीडेशन हाफ में जो दो चीजें लिखी हैं, जिंक और जिंक आयन, तो इसका मतलब है जिंक मेटल स्ट्रिप थी, जिंक सॉलिड था और वो इस हाफ में आयंस में कन्वर्ट होता है और अपने सोल्यूशन में वन मोल आयंस में चला जाता है, जो पिछले लेक्चर में मैंने ये बात बहुत डिटेल से आपको समझाई। और इस साइड में ये शो रहा है कि cupric ion one molar C U plus two cupric ion होते हैं, सी you plus one cuprous होता है। तो C U plus two cupric ion already solution में मौजूद है और इन्होंने इलेक्ट्रॉन गेन किए इन आयंस ने, रिडक्शन की और कॉपर सॉलिड में, अ, कॉपर स्ट्रिप पे डिपॉजिट हो गए। तो ये बात सारी कन-, अ, यहाँ से प्रेजेंटेशन से ही पता चल जाती है कि ऑक्सीडेशन हाफ, रिडक्शन हाफ, कौन रिड्यूस हुआ, कौन ऑक्सीडाइज हुआ। लाइक यहाँ पे जिंक जो है वो ऑक्सीडाइज हुआ, इलेक्ट्रॉन लूज किए, जिंक आयन में आ गया, और कॉपर जो है इलेक्ट्रॉन गेन किए और इसके, इसने की रिडक्शन और क्यूप्रस आयन में चला गया, कॉपर एटम में चला गया। अब देखते हैं सवाल क्या है, आप क्या जवाब देते हैं। इन अ गैल्वेनिक सेल, ये गैल्वेनिक सेल है, which one is incorrect statement, इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट जो है इनकरेक्ट है, आपने वो बतानी है। अल्फा में लिखा है जिंक is negatively charge, तो आपको मैंने डिटेल में बताया कि जो, अ, पोजीशन में ऊपर होगा उसी की ऑक्सीडेशन होगी और वो हमेशा पॉजिटिवली चार्ज, वो जो पोजीशन में ऊपर होगा उसमें हमेशा ऑक्सीडेशन होगी। जिंक में ऑक्सीडेशन है और इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में पोजीशन में ऊपर है। लेकिन एक बात याद रखिए कि गैल्वेनिक सेल के अंदर जहां ऑक्सीडेशन होती है, जो एनोड होता है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है और जो कैथोड होता है उस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। सो ये बात सही है, जिंक is negatively charge. तो बीटा ऑप्शन को देखते हैं, कॉपर is negatively charge, तो कॉपर पॉजिटिवली चार्ज है, कैथोड है, कैथोड में गैल्वेनिक सेल में कैथोड पे पॉजिटिव चार्ज होता है। जिंक will oxidised, ये बात भी सही है, यहाँ जो ऊपर वाला एलिमेंट होगा वो ऑक्सीडाइज होता है, ऑक्सीडाइज्ड हुआ। और डेल्टा में लिखा है C U plus two will be reduced, और यहाँ पे जो सी you plus two ion है वो रिड्यूस होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं। तो हमें पता ये चला इस स्टेटमेंट में कि, अ, ये बात भी सही है, ये बात भी सही है, ये बात भी सही है। इनकरेक्ट कौन सी है? इनकरेक्ट तो बीटा है, इनकरेक्ट ही हमने तलाश करनी थी और इनकरेक्ट हमारे पास beta, copper is negatively charge, this is wrong statement, uh, because copper is positively charge because it act as cathode and reduction takes place at copper. बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की, और यहाँ भी कॉन्सेप्ट को सीखते हैं नया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, गौर से स्टेटमेंट सुनिएगा, फिर मैं ऑप्शन बोलूंगा, राइट ऑप्शन आपने चूज करनी है, फिर मैं समझाऊंगा। The reactions taking place at anode and cathode are respectively option alpha oxidation reduction, option beta reduction and oxidation, option Charlie reduction and hydrolysis और option delta oxidation and hydrolysis. तो बहुत डिटेल से ये बात भी ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको, आपने याद रखना है। Oxidation always takes place at anode and reduction always takes place at cathode. तो फिर राइट ऑप्शन क्या होनी चाहिए? रेस्पेक्टली पहले एनोड है तो ऑक्सीडेशन को टिक कीजिएगा, बाद में कैथोड है तो रिडक्शन को टिक कीजिएगा। So the right option, the best option is alpha.
आप बीटा को टिक नहीं कर सकते कि बीटा का मतलब फिर हो जाएगा, यहाँ वर्ड यूज़ किया गया रेस्पेक्टिवली तरतीब से एनोड पे पहली चीज़, कैथोड पे दूसरी। तो अगर बीटा टिक करते हैं तो गलत हो जाएगा कि आप एनोड पे रिडक्शन शो कर रहे होंगे और कैथोड पे ऑक्सीडेशन शो कर रहे होंगे, जो बात गलत हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करता हूँ आपसे। In ECS, ECS mean electrochemical series. In ECS, metal will be easily oxidized if its reduction potential value is. Option है डिफरेंट रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू दी है। पहली ऑप्शन में रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू दी है plus zero point five two one volt, beta में दी है plus one point zero eight volt, Charlie में minus one point zero six six volt, delta में है minus zero point seven six volt. सब रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यूज़ हैं और आपने बताना है कि कौन सी मेटल जल्दी से ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगी। या ऐसे कह लें, यहाँ जल्दी से ऑक्सीडाइज का मतलब यही है जो जल्दी से रिएक्ट कर जाए। और क्या ऑर्डर पढ़ा आपने रिएक्टिविटी का इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में? हमने ये पढ़ा है कि top to bottom in electrochemical series reactivity of metals decreases, मतलब जो टॉप पे मेटल है वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है और अब जितना नीचे जाते हैं उतनी रिएक्टिविटी कम होती है। अब ये बताइएगा जो टॉप पे मेटल है जो बहुत जल्दी से रिएक्ट करती है, जिसकी जल्दी से ऑक्सीडेशन हो जाती है, जल्दी से ऑक्सीडाइज्ड हो जाती है, या ऐसे कह लें वो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट, अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट वो होता है जो जल्दी से इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करता है और दूसरा एलिमेंट एक्सेप्ट कर लेता है, अपने में से इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, वो अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो ये मेटल अच्छी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये अच्छी रिएक्टिव है, जल्दी से ऑक्सीडेशन कर लेती है, जल्दी से ऑक्सीडाइज्ड हो जाती है। तो रिएक्टिविटी के साथ ऑर्डर क्या है या ऑक्सीडाइज्ड होने के साथ इसका ऑर्डर क्या है, इस बात को याद रखिएगा। यहाँ मैं लिखता हूँ स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और यहाँ लिख देता हूँ रिएक्टिविटी के साथ इसका रिलेशन। तो क्या रिलेशन मैंने रिएक्टिविटी के साथ लिखा है, नोट करें। रिएक्टिविटी के साथ लिखा जाने वाला रिलेशन इनवर्स है कि जितनी ज़्यादा रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू होगी रिएक्टिविटी उतनी कम होगी, और जितनी कम वैल्यू होगी रिएक्टिविटी उतनी ज़्यादा होगी, यानी जल्दी ऑक्सीडाइज्ड होगा, ज़्यादा रिएक्टिव। अब आप देखें जल्दी ऑक्सीडाइज होने के लिए, ज़्यादा रिएक्टिव होने के लिए हमें कम से कम वैल्यू का इंतखाब करना है चार ऑप्शन में से। तो सबसे कम वैल्यू कौन सी है? क्या अल्फा? ये तो बहुत हाई वैल्यू है प्लस, और बीटा भी प्लस में है, चार्ली और डेल्टा कम वैल्यूज हैं, इन दोनों में सबसे कम कौन सी? क्या डेल्टा या Charlie? Charlie is the right option. Charlie इनमें से मिनिमम वैल्यू है, that is minus one point six six volt, अगर आपको याद हो, जिसे लिथियम सबसे टॉप पे दिया हुआ है माइनस थ्री पॉइंट जीरो सिक्स, वो सबसे मिनिमम वैल्यू समझी जाती है रिडक्शन पोटेंशियल की। और सबसे नीचे फ्लोरीन दिया हुआ है that is plus two eight point seven volt, वो सबसे हाई वैल्यू समझी जाती है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की। तो ये ऑर्डर याद रखिएगा। तो इससे पता चला हमें कि सबसे ज़्यादा रिएक्टिव तो सी वाली मेटल होगी जिसकी वैल्यू दी हुई है। अच्छा, अगर आपको ऑर्डर तलाश करना हो इसी एमसीक्यूज में, वेरिएशन से एमसीक्यूज पूछा जाए तो बताइएगा ऑर्डर के हिसाब से सबसे ज़्यादा रिएक्टिव।
सी है, उसके बाद उसके बाद डी होगी क्योंकि इससे छोटी वैल्यू ये है, सबसे कम वैल्यू थोड़ी सी बड़ी वैल्यू डी और उससे थोड़ी बड़ी वैल्यू ए और सबसे बड़ी वैल्यू बीटा। तो बीटा के बारे में अगर आपसे पूछा जाए which of the following metal which can not easily oxidise या which is least reactive, तो फिर किसको टिक करेंगे आप? डेफिनेटली फिर आप ऑप्शन बीटा की तरफ जाएँगे और बीटा को सिलेक्ट कर लेंगे अगर ये क्वेश्चन इस वेरिएशन से पूछा जाता है। अच्छा, यहाँ एक और तरीके से भी सवाल पूछा जा सकता है, इन वैल्यूज को देख के ये भी पूछा जा, जा, जा सकता है which of the following is strongest reducing agent. तो अगेन रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिडक्शन पोटेंशियल का क्या रिलेशन है, तो डेफिनेटली यही रिलेशन है, रिएक्टिविटी या रिड्यूसिंग एजेंट का जो रिलेशन है रिडक्शन पोटेंशियल के साथ वो भी ये है, आपने याद नहीं रखना, आपने याद रखना है इनवर्स रिलेशन है रिड्यूसिंग एजेंट का आर ए का विद रिडक्शन पोटेंशियल। तो अगेन उसके लिए भी आंसर आपका सी ही होगा, अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट। और सबसे वीक रिड्यूसिंग एजेंट बड़ी वैल्यू वाला बीटा प्लस 1.08, ये सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पे, तो ये फिर सबसे कम रिड्यूसिंग एजेंट होगा। इस चीज़ को आपने याद रखना है। बात करते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 5 की, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगेन एक डेनियल सेल की, सॉरी एक गैल्वेनिक सेल की रिप्रेजेंटेशन आपको दिखाई गई है और आपको मैंने पहले बता दिया, बल्कि आप जज करें, पहला हाफ किसको शो करता है? ऑक्सीडेशन हाफ, दूसरा हाफ किसको शो करता है? रिडक्शन हाफ। और ये डबल लाइन जो दरमियान में लगाई है क्या? Salt bridge, good very good. तो और पहले हाफ में जो दो चीज, आयन, दो स्पीशीज दिखाई है, एक एल्यूमिनियम और एल्यूमिनियम आयन है, तो क्या शो कर रहा है? एल्यूमिनियम एटम ऑक्सीडाइज हुआ, इलेक्ट्रॉन लूज किया, एल्यूमिनियम पॉजिटिव में चला गया। और यहाँ क्या शो किया गया? दूसरे हाफ में, दूसरे हाफ में शो किया गया है कि जिंक ने इलेक्ट्रॉन गेन की है, रिड्यूस हुआ, जिंक आयन में चला गया। कैसी अजीब बात है, हमेशा आप जिंक को इलेक्ट्रॉन लूज करते दिखाते हैं, लेकिन आज की इस एग्जांपल में इसको इलेक्ट्रॉन गेन करते हुए देख रहे हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि जिसके साथ कंपैरिजन में है वो एल्यूमिनियम इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में पोजीशन में जिंक से भी ऊपर है, और जो जिंक से ऊपर होगा वो हमेशा एनोड, हमेशा ऑक्सीडाइज्ड, और जो जिंक जो, अ, नीचे वाला एलिमेंट होगा, लोअर इन पोजीशन होगा, हमेशा रिड्यूस्ड और हमेशा कैथोड। और चार्ज ऑपोजिट, वो पहले बता चुका हूँ मैं कि कैथोड पे इस केस में पॉजिटिव चार्ज है, एनोड पे नेगेटिव चार्ज है। तो बताइएगा ये गैल्वेनिक सेल है, द नेगेटिव टर्मिनल is, सारी बात तो बता चुका हूँ, नेगेटिव टर्मिनल is जो पोजीशन में ऊपर या नीचे चार्ज है, तो चार्ज एनोड, यानी वो नेगेटिव टर्मिनल एनोड कहना चाह रहा है ना इस केस में, गैल्वेनिक सेल में तो एनोड पे नेगेटिव चार्ज होता है, और एनोड हमेशा कौन सा होता है जो पोजीशन में ऊपर, तो पोजीशन में ऊपर कौन सा है? एल्यूमिनियम है, जिंक, एल्यूमिनियम। तो क्या राइट ऑप्शन होनी चाहिए? Alpha aluminium, zinc, hydrogen, H C L. So the right option is alpha aluminium. और अगर आपसे ये पूछा जाता, यही सवाल होता, सिर्फ ये चेंज कर दी जाती, नेगेटिव की जगह पे पॉजिटिव टर्मिनल पूछ लेते तो क्या जवाब देते? तो आप फिर जिंक का आंसर कर देते। और अगर आपसे यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जाता है which of the following strong reducing agent, तो जो पोजीशन में ऊपर है अभी मैंने बताया और वो एल्यूमिनियम है, तो आप एल्यूमिनियम को टिक कर दें। ये ज़रा वीक रिड्यूसिंग एजेंट इसकी निस्बत होगा, हाइड्रोजन और नीचे है और वीक होगा, और एच सी एल तो पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में कुछ भी नहीं है, ये तो एक इलेक्ट्रोलाइट होता है, एलिमेंट तो ये है ही नहीं।
और यही सवाल अगर आपसे इस तरह से पूछा जाता which is the following, अगर वैल्यूज पूछी जाए कि बताइएगा स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू इनमें से सबसे कम किसकी है, तो याद रखिएगा एक तो सीरीज में वैल्यू दी है, याद रखें। सेकंड इस तरह से याद कर लें जो पोजीशन में ऊपर है उसकी सबसे कम वैल्यू है, और यहाँ जैसे मैंने कहा एल्यूमिनियम पोजीशन में ऊपर है, ऑक्सीडाइज हो रहा है तो इसकी वैल्यू सबसे कम है। Okay, now we talk about another MCQs, very important, बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट मैं आपको कन्वे कर रहा हूँ, आप इनको अच्छे से सीखिएगा, अच्छे से सुनिएगा, बार बार आप जो इसको रिकॉल करके बातों को सुने, और ज़रूर आप टेस्ट में ये चीज़ें अटैम्प्ट करें, और, और इलेक्ट्रो और हमारी जो किट सीरीज़ है उनको ज़रूर अटैम्प्ट कीजिएगा। मैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ कहने जा रहा था, याद रखिएगा किट सीरीज़ की बात कर रहा हूँ। प्रैक्टिस बुक और प्रेप बुक की वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन बड़ी वेरिएशन से हैं। हमने तकरीबन आपके एंट्री टेस्ट के हर टाइप के पास पेपर नए क्वेश्चन कवर किए हैं ताकि किसी किस्म के टेस्ट में आप बहुत अच्छे से पास हों, बहुत अच्छे से आप मार्क्स लें, आपके एग्रीगेट अच्छे बने और आपके एडमिशन हो। अब बात करते हैं last question, sorry sorry question number six की। सिक्स की स्टेटमेंट सुनिएगा। Standard reduction potential values of metals are W सबसे कम, पता चल गया आपको नेगेटिव में जितनी बड़ी वैल्यू की बेसिकली कम होती है। फिर है x plus zero point three four volt, y है zero point one minus one point eight five volt and z is equal to plus one point one four volt, indicates that least reactive metal. इसका जवाब आप दें, बहुत डिटेल से बातें बता चुका हूँ, ऑर्डर भी बता दिया है, रिएक्टिविटी का ऑर्डर रिडक्शन पोटेंशियल के साथ क्या होता है, मतलब है least value will be least reactive पूछा है तो लीस्ट रिएक्टिव का मतलब है highest of reduction potential value. Highest किसकी नजर आ रही है आपको? क्या डब्ल्यू, डब्ल्यू तो बहुत कम है, एक्स वाई भी कम है, जी, जी हाईएस्ट नजर आ रही है plus one point one four volt, चारों में से सबसे बड़ी वैल्यू है। सो मैं यहाँ पे आंसर पे टिक करूंगा जी के लिए, क्योंकि डब्ल्यू, एक्स, वाई और जी ही हमारी चार ऑप्शंस थी जिसमें से जी को सिलेक्ट कर लिया। अच्छा, अगर ऑपोजिट पूछा जाता हाईली रिएक्टिव, तो समझ गए आप हाईली रिएक्टिव के लिए फिर किसको प्रेफर करने जा रहे थे? यस, हाईली रिएक्टिव अगर आपसे पूछ लिया जाता तो डेफिनेटली आप डब्ल्यू को सिलेक्ट करते। क्यों? क्यों? इसलिए कि W have minimum standard reduction potential value and this metal will be at the top of the electrochemical series. W कोई मेटल नहीं है, वैसे साइन दिया, सिंबल दिया। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करता हूँ आपसे और इसकी स्टेटमेंट सुनिएगा। The cell will function best if it's calculated EMF और E naught of the cell. अभी मैं और कुछ एमसीक्यूज दूंगा जहां पे मैं आपको ईएमएफ और E naught of the cell calculate करना सिखाऊंगा, लेकिन अभी एक क्वेश्चन पूछ लिया तो पहले इसका आंसर देता हूं, जब कैलकुलेट करना सिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से पता चल जाएगा। अभी आपने सिर्फ इतना याद रखना है, अगर हमने एक सेल बनाना है, एक बैटरी बनानी है और आप चाह, चाहते हैं कि हम बिजली पैदा करें, उससे लाइट पैदा करें और यूज़ में लेके आएँ, तो याद रखिएगा ऐसे दो इलेक्ट्रोड्स को कनेक्ट करना होगा जिनका फॉर्मूला लगाने के बाद, फॉर्मूला कौन सा है आपने याद रखना, फॉर्मूला ये है E naught of the cell, यहाँ हम इसको ईएमएफ भी बोलते हैं, electromotive force, is equal to E naught of reduction plus E naught of oxidation यानी standard reduction potential value and plus standard oxidation potential value, इन दोनों को सम किया जाता है, सम करके वैल्यू निकाली जाती है। अब आपने याद रखना है कि जब आप सम कर लेते हैं तो ये जो E naught of the cell है, ये आपके पास इसकी, अ, जो ऑप्शन है आपके पास ये आ सकती है कि it may be a positive value, आप ये देखेंगे it may be a negative value, आप देखेंगे it may be sometime zero. तो जब भी कभी ये पॉजिटिव वैल्यू होगी तो आप समझ जाइएगा कि रिएक्शन इज फीजिबल, आपको, आपको ये सेल बनाने की ज़रूरत है, आप ये सेल बना लें, ये ठीक है, आप सही डायरेक्शन में हैं, ये बैटरी करंट प्रोड्यूस करेगी। लेकिन अगर दोनों का सम नेगेटिव आया तो आप याद रखिएगा रिएक्शन इज नॉट फीजिबल। तो और अगर जीरो है तो भी याद रखिएगा reaction is not feasible, cell is not, uh, perform its best function. So हमेशा आप उस वैल्यू को सिलेक्ट कीजिएगा जो पॉजिटिव हो। और अगर ऑप्शन में एक से ज़्यादा पॉजिटिव वैल्यू दी हो, लाइक यहाँ लिखा हुआ small positive, small negative, option C है लार्ज नेगेटिव, ऑप्शन डी है large positive, small negative, small positive, large positive, large negative. तो सबसे पहले तो पॉजिटिव को सिलेक्ट कर लें दोनों में से। पॉजिटिव दोनों ही फंक्शनल होंगे, दोनों ही फीजिबल होंगे, लेकिन कौन सबसे बेस्ट ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा? तो आंसर होगा आपका क्या, क्या कहते हैं, स्मॉल पॉजिटिव या large positive, definitely large positive. So right option है लार्ज पॉजिटिव। और अगर पूछा जाए नॉट फिजिबल तो आप नेगेटिव को किसी को भी टिक कर सकते हैं, तब हम ये कहने की जरूरत नहीं कि small negative large negative. Negative हुआ जीरो हुआ तो वो नॉट फिजिबल, वो सेल बनाने की जरूरत नहीं, वो सेल बनाने ही नहीं चाहिए हमें। Now we talk about MCQs number 8. What's the statement of MCQs number 8? Listen. Two half cell reactions are given. पहला ये है कि when two H ion convert into H2, मतलब है हाइड्रोजन आयन ने इलेक्ट्रॉन गेन किए और रिड्यूस हुआ है, पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रल में गया है, और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू गिवन है that is 0.00 volt. Second reaction है when silver ion reduce into silver atoms and its reduction potential value is 0.80 plus 0.08 volt दोनों। Now we talk about E naught of the cell और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, यानी, uh, reduction potential, total potential of the cell या voltage of the cell, EMF of the cell, कितना करंट प्रोड्यूस होगा तो वो बताइएगा। There the four options, alpha में लिखा हुआ है zero point zero, zero point eight zero volt minus zero point eight zero volt beta, C is zero point zero zero volt, D minus one point six six volt. जैसे मैंने पिछले एमसीक्यूज में बात की कि मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे ये वैल्यू कैलकुलेट की जाती है, तो डेफिनेटली इसके लिए आप एक फॉर्मूला अप्लाई करते हैं जो मैंने पहले भी लिखा था, अब दोबारा लिख देता हूँ। E naught naught of the cell is equal to standard value of reduction potential plus standard value of oxidation potential.
ये दो। अब आप देखें अगर गौर से तो इन दोनों वैल्यूज़ को जस्ट सम कर लें तो E naught of the cell निकल आएगी और आंसर सेलेक्ट कर लें। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो गिवन वैल्यूज़ अगर आप गौर करें इनमें तो गिवन वैल्यूज़ तो दोनों ही रिडक्शन पोटेंशियल दिए हुए हैं। तो सवाल ये है कि अब एक तो reduction potential as it is use हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन एक ऑक्सीडेशन पोटेंशियल यूज करना है। सबसे पहले तो ये डिसाइड करते हैं कि कौन सा reduction potential as it is use हो जाएगा। तो याद रखिएगा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो नीचे वाली वैल्यू होती है, जो इलेक्ट्रोड पोजीशन में नीचे होता है, उस पर हमेशा रिडक्शन होती है और उसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू ज़्यादा होती है। सिंपल वर्ड में ये कह लें, दोनों वैल्यू में से जो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू ज़्यादा है वो एज it is use की जाएगी। कौन सी ज़्यादा है? डेफिनेटली सिल्वर की ज़्यादा है, plus zero point eight eight zero volt, तो ये ज़्यादा value as it is use की जाएगी। इसका मतलब ये है सेल जब भी कभी आप डेवलप करेंगे, बनाएंगे, ये वाला एस्टैब्लिश करेंगे, हमेशा सिल्वर पे रिडक्शन होती है, तो आप उसका रिडक्शन पोटेंशियल यूज़ करेंगे। ओके, यहाँ मैं साथ में वैल्यू लिख देता हूँ कैलकुलेट करने के लिए कि सबसे पहले तो ये वाली वैल्यू मैंने एज it is लिख दी जो कि सिल्वर की है, और ये लगा फॉर्मूले का प्लस। अब देखना है कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल तो दिए नहीं, अब जो रिमेनिंग इलेक्ट्रोड रह गया है जो कम वैल्यू में था 0.00 वोल्ट, आप उसका साइन चेंज करें और ऑक्सीडेशन पोटेंशियल बना लें। कभी भी कम रिडक्शन पोटेंशियल का साइन चेंज करके उसको कभी भी आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में चेंज कर सकते हैं। रूल यही है, जो बच जाए तो यहाँ भाई इसका साइन तो कोई साथ नहीं था, जीरो तो होते ही जीरो, पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, सो आप इसको एज it is लिख सकते हैं। यहाँ पे साइन चेंज करने से भी कोई फर्क इसको नहीं पड़ने वाला, पॉजिटिव लिख लें नेगेटिव लिख लें, नो। तो आंसर क्या आएगा? Answer that goes to point eight zero. तो इस वक्त इसका आंसर पे कहाँ पे ये प्रेजेंट है? डेफिनेटली ये ऑप्शन जो है वो अल्फा ऑप्शन करेक्ट है इस केस में जो मैंने टिक कर दी। अच्छा, ये मैं एक और बात आपको बताता जाऊँ, ये बड़ा आसान था जो आपको मैंने समझाया। अच्छा, अगर दोनों ही, दोनों ही ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिए हों फिर आप क्या करेंगे? फर्ज करते हैं, फर्ज करता हूँ यहाँ पे मैं कि आपको दोनों ही ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिए गए, एक माइनस टू है, आपको समझाने के लिए आसान वैल्यू रख लेता हूँ, और एक माइनस वन है। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, सॉरी आपको प्लस वैल्यूज में दे देता हूँ। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल आपके सामने एक प्लस टू है और एक प्लस वन है। अब, अब इसको, इसको कैसे सॉल्व करें ऊपर वाले फॉर्मूले के लिए? तो इसका आसान तरीका है, पहले आप इनको रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट कर लें। ये ले जी, इसको रिडक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट किया, कैसे कन्वर्ट करते हैं, कैसे बताया था, जस्ट साइन चेंज करते हैं। लो जी, साइन चेंज कर दें, प्लस टू। सेकंड वाले में देखें कैसे चेंज करते हैं, जस्ट साइन, साइन चेंज करते हैं। ले जी, साइन प्लस था पहले, सॉरी प्लस था तो आप प्लस को माइनस कर दें, प्लस टू को माइनस टू कर दिया और प्लस वन को माइनस वन कर दिया। ले जी, आप रिडक्शन पोटेंशियल है। बाकी क्या करें, बाकी वही रूल अप्लाई करें जो पहले मैंने बताया था, बड़ी वैल्यू को एज it is रहने दें, छोटी वैल्यू का साइन बदल दें।
ठीक है, अब बड़ी वैल्यू कौन सी इन दोनों में से? हाँ माइनस टू बड़ी है, माइनस वन, ये बड़ी वैल्यू है minus one. So reduction potential मालूम करने के लिए, टोटल सेल का पोटेंशियल या ई एम एफ मालूम करने के लिए बड़ी वैल्यू को एज it is he use कर लें, बड़े रिडक्शन पोटेंशियल को, और फिर जो छोटे वाला है उसका साइन चेंज करके इसमें ऐड कर दें, तो you will observe answer is plus one, तो इस सेल की वोल्टेज भी आपको मिल जाएगी। और अगर ऑलरेडी एक का रिडक्शन पोटेंशियल दिया और एक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया तो फिर आप डायरेक्ट ही कोई वैल्यू कोई साइन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती, आप डायरेक्ट दोनों को ऐड करके आंसर निकाल लेते हैं। तो ये डिफरेंट वेरिएशन मैंने बताई। अब बता, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। Which of the following metal will liberate hydrogen gas from dilute HCl solution? Copper, gold, silver, magnesium. Dilute HCl में कौन सी मेटल डालें और वो HCl को रिप्लेस कर ले, यानी कि मैं आपको यहाँ ये दिखाना चाहता हूँ कि ये वो मेटल है, फर्ज कर लें आपने HCl aqueous solution में इसको ऐड कर दिया, बैलेंस कर लेता हूँ, मेटल ने फौरन ही, मेटल ने फौरन ही, मेटल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, मेटल ने फौरन ही हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड किए। आप देखें HCl में हाइड्रोजन पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, भी पॉजिटिव होता है, हाइड्रोजन पॉजिटिव फॉर्म में है, क्लोराइड नेगेटिव फॉर्म में है, मेटल जीरो में है। मेटल ने फौरन ही अपने इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड किए H को, उसे ऑक्सीडाइज, खुद ऑक्सीडाइज हुई, H को रिड्यूस कर दिया और अब उसकी जगह पे उसकी पोजीशन ले ली। लाइक ये मैं कर लेता हूँ इसको एम सी एल टू टाइप कर लेता हूँ, M C L two type, और यहाँ से दो एटम हाइड्रोजन के आपस में मिले और मॉलिक्यूलर फॉर्म में रिलीज हो गए। हाइड्रोजन जो है प्लस वन में कभी था, अब ज़ीरो में है आजकल, तो मतलब है ये हुआ रिड्यूस। और कभी मेटल ज़ीरो में थी उसने, अब वो बेचारी चली गई है प्लस टू में, तो मेटल क्या हुई ऑक्सीडाइज। और आपको पता है ऑक्सीडाइज हमेशा वो वाला एलिमेंट होता है जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हाइड्रोजन से पोजीशन में ऊपर होगा, ऊपर होगा, कम रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू होगी, कम स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू होगी, तो ही वो हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कर सकता है। और हाइड्रोजन की ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू होगी तो ही इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। तो इसका मतलब है वो आपने उस मेटल का इंतखाब करना है इन चारों ऑप्शन में से जो मेटल हाइड्रोजन एटम से पोजीशन में ऊपर है, जो मेटल नीचे है वो उनका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू बड़ा हाई होता है और कभी वो गवारा नहीं करती कि वो किसी को इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करें और उसकी जगह पे जाके पॉजिटिव हो जाएं, कभी नहीं ऐसा करती। सो, इन चारों में से देखें जो सी मेटल पोजीशन में हाइड्रोजन से ऊपर है उसको आप सेलेक्ट कर लें, बाकी तीनों को रिजेक्ट कर लें। कॉपर, कॉपर तो पोजीशन में नीचे है तो ये राइट ऑप्शन नहीं, मैं साथ में क्रॉस लगा लेता हूँ। गोल्ड ये भी तो पोजीशन में बहुत नीचे है, ये भी राइट ऑप्शन नहीं है। सिल्वर भी पोजीशन में बहुत नीचे, राइट ऑप्शन नहीं, लेकिन मैग्नीशियम you know position में ऊपर है, तो ये एम यहाँ पे, एम यहाँ पे मैग्नीशियम हो सकता है।
तो राइट ऑप्शन है मैग्नीशियम। अच्छा, अगर एक से ज़्यादा ऑप्शंस दी हों जो हाइड्रोजन से पोजीशन में ऊपर हो, तो फिर दोनों ही जितनी भी ऑप्शन दी हो सारी रिप्लेस कर सकती हैं, सारी हाइड्रोजन गैस को लिबरेट कर सकती हैं, इवॉल्व कर सकती हैं फ्रॉम डाइल्यूट HCl। और अगर ये चारों ही ऑप्शन दिए हों, चारों ही हाइड्रोजन से पोजीशन से ऊपर हों, और ये पूछा जाए कौन सबसे क्विकली हाइड्रोजन को लिबरेट कर सकती है, तो किसको सिलेक्ट करना पता आपको? जो हाइड्रोजन से जितनी ज़्यादा टॉप पे होगी, जो सबसे ज़्यादा टॉप पे, चारों में से जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू जो है वो मिनिमम होगी। जैसे पिछले एमसीक्यूज में मैंने बताया रिएक्टिविटी के साथ क्या ऑर्डर था, क्या रिलेशन था रिडक्शन पोटेंशियल का, इनवर्स। तो जिसकी जितनी मिनिमम रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी हाइड्रोजन को रिप्लेस कर सकती है, ज़्यादा रिएक्टिव होती है फ्रॉम डाइल्यूट एसिड। तब आप लाइक अगर मैं आपको lithium, magnesium, potassium, calcium options में दे दूँ तो किसको सेलेक्ट करेंगे? लिथियम को। लिथियम सबसे जल्दी रिमूव करेगी और हाइड्रोजन, और जितना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का डिफरेंस हाइड्रोजन से कम होता जाएगा, जो हाइड्रोजन से पोजीशन में पास पास होती जाएगी वो मुश्किल से डिस्प्लेस करेगी। लास्ट क्वेश्चन है number 10। Which of the following, WOF, WOF को मतलब which of the following, which of the following metal can displace other all given metals from their salt solutions? बात वही ऊपर वाली इसमें भी, बस इसमें ये बात है कि कौन सी मेटल दूसरी मेटल के सॉल्ट सोल्यूशन से उसको, अ, मेटल को रिप्लेस कर सकती है। लाइक ये मेरे पास एक कॉपर सल्फेट का सॉल्ट सोल्यूशन है एक्वस फॉर्म में, और मैंने एक मेटल को इससे रिएक्ट करवाया और मेटल ने क्या किया, मेटल ने इसको रिप्लेस कर दिया, कॉपर को, कॉपर को कर दिया अलहदा, खुद उसकी जगह ले ली। अच्छा अब देखिए क्या ये इसी तरह का रिएक्शन ही सारा का सारा, यहाँ पे भी उसी तरह से मेटल जीरो में है और बेचारा कॉपर जो है वो प्लस टू में है और मेटल फौरन उसकी जगह ले चुकी है और कॉपर को जीरो में कर दिया। सिमिलरली लाइक हाइड्रोजन मेटल यहाँ पे ऑक्सीडाइज हुई अगेन ऊपर वाले रिएक्शन की तरह और कॉपर रिड्यूस हुई, सारी बात वही है। फिर आप याद रखिएगा सिर्फ वही मेटल दूसरी मेटल को डिस्प्लेस कर सकती है जो पोजीशन में सबसे ऊपर होगी। ऊपर वाली मेटल हमेशा नीचे वाले मेटल्स को इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करके अपने लो रिडक्शन पोटेंशियल की बेस पे बड़े आराम से डिस्प्लेस कर देती है। तो इनमें से भी फिर चा-, आप देख रहे हैं कि इनकी ऑप्शंस नहीं मैंने दी, भाई इसकी ऑप्शंस ऊपर वाली ही हैं चारों, A B C D, copper, silver, copper, gold, silver और मैग्नीशियम। कुछ और ऑप्शन भी बना सकता था लेकिन कुछ भी ऑप्शन आपको उस कॉन्सेप्ट तो समझ आ गई, तो आपने फिर किसको टिक करना है इसके लिए भी, डेफिनेटली इसके लिए भी आपने डी को ही टिक करना है, मैग्नीशियम को। मैग्नीशियम ही है जहाँ पे जो बाकी सारी मेटल को उनके सॉल्ट से डिस्प्लेस कर सकती है।